Dear students, कल से एक नया होमवर्क सीरीज स्टार्ट हुआ है। हम कहेंगे कि जितने भी लोग किसी भी तरह के कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इस तरह के दो मंथ के इस सीरीज से जुड़ना चाहिए। इसमें हम लोग लूसेंट, अगर लूसेंट नहीं है तो क्राउन, साथ में स्पीडी और फिर ncert Saar के साथ दो होमवर्क के ये पांच बुक्स एंड मैगजीन्स हम लोग चला रहे हैं। दो महीने शानदार ढंग से ये चलेगा। आप सभी को जो भी एग्जामिनेशन आप दे रहे हैं इसे जुड़ना चाहिए। अब इसमें जो ncert Saar है वो एक खास तरह का, विशेष तरह की बुक है। इसमें हमने नाइन पेजेस उठाया है, चूंकि चार सौ टोटल पेजेस हैं, तो अगर नाइन पेजेस हम उठाते हैं तो पैंतालीस से पचास दिनों में ये कवर हो जाएगा। और इसलिए हमने नाइन नाइन टॉपिक्स उठाया है ncert Saar से। टोटल ग्यारह सब्जेक्ट्स हैं, यानी ग्यारह टॉपिक्स हैं। अगर डेली एक पेज आप इसका कवर करते हैं तो हम लोग नाइन उठा रहे हैं, नाइन पेजेस यानी नाइन सब्जेक्ट्स के एक एक पेजेस ncert Saar से। लेकिन इसे पढ़ना कैसे है ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ncert का कलेक्शन है, सार है, ऊज आउट है, वहां से जो फैक्ट्स है निकाला गया है। इसे पढ़ना कैसे है ये इंपॉर्टेंट है। केवल वन लाइन को देखकर आगे बढ़ जाना काम नहीं चलेगा। तो आज हम आपको इसी का एक उदाहरण दिखा रहे हैं, अपने स्तर पर पेश कर रहे हैं कि आप इसे इस तरह से पढ़ें तो बेटर होगा। विशेषकर वैसे लोग जो नए हैं या नहीं समझ पा रहे हैं। बहुत सारे लोग इसे आसानी से कवर कर रहे होंगे, लेकिन जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं वो इसे देखें कि इसे कैसे पढ़ना है। जैसे आज पहला पेज हमने इंडियन polity का उठाया। जो इसका पहला पेज हम लोगों ने होमवर्क में लिया है वो इंडियन polity का संविधान का विकास है, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट या उसका बैकग्राउंड, भारतीय संविधान की पृष्ठभूमि। तो पहला पेज आज हमने उठाया है। आइए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं कि कैसे हम इसे पढ़ना चाहिए। इसका पहला पॉइंट है कि रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई? तो कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर में सुप्रीम कोर्ट स्थापित हुआ। ब्रिटिश काल का पहला कानून रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, जिसके सबसे पहले चीफ जस्टिस थे सर एलिजा इम्पे। उसका दूसरा पॉइंट है कि भारत को भारत के प्रशासन में भाग लेने का अधिकार किस अधिनियम के द्वारा प्राप्त हुआ? तो यह था चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस, जिसमें सबसे पहली बार यह व्यवस्था की गई कि जाति, धर्म या वंश या क्षेत्र के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा और ब्रिटिश काल में भारतीय प्रशासन में किसी को भी भाग लेने की छूट होगी। उसके बाद तीसरा पॉइंट है कि भारतीय विधान परिषद को यानी इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल को पहली बार बजट पर बहस करने का अधिकार कब मिला? तो यह अठारह सौ बिरानवे का एक्ट था, अठारह सौ बानवे का, जिसमें पहली बार भारतीय बजट पर प्रश्न कर सकते थे कि आप सेना पर सर्वाधिक व्यय क्यों कर रहे हैं। तो यह बहस का अधिकार सबसे पहले बहुत बाद में मिला। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में आया था। अठारह सौ बिरानवे के एक्ट में पहली बार टोका टोकी यानी ऐसा आप क्यों कर रहे हैं, यह बहस का अधिकार मिला पहली बार अठारह सौ बिरानवे के एक्ट में। हालांकि सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, पूरक प्रश्न आप नहीं कर सकते थे, केवल पूछ सकते थे कि ऐसा क्यों हो रहा है। अठारह सौ बिरानवे का एक्ट पहली बार बजट पर प्रश्न करने का अधिकार मिला। नेक्स्ट पॉइंट है कि केंद्रीय विधान मंडल को सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा बाई कैमरल यानी द्विसदनीय व्यवस्था में बदल दिया गया? यानी द्विसदनीय व्यवस्था जो अभी आप देखते हैं विधानसभा, विधान परिषद और लोकसभा, राज्यसभा, इस तरह का बाई कैमरल द्विसदनीय व्यवस्था कब आई?
तो ये सबसे पहले उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में यह व्यवस्था किया गया कि अब जो केंद्रीय विधान परिषद है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल, वो अब दो सदनीय होगी, upper house lower house. Upper house को राज्य परिषद कहा गया, स्टेट काउंसिल, और lower house central legislative assembly बन गया, केंद्रीय विधानसभा। कुछ चुने हुए और कुछ नामित थे, यानी नॉमिनेटेड थे। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति मूलतः किस अधिनियम के तहत मिली हुई है। भारत के राष्ट्रपति जब संसद नहीं चल रही होती है तो ऑर्डिनेंस यानी अध्यादेश जारी करते हैं जो छह महीने तक लागू रहता है, उसके बाद संसद से स्वीकृति लेनी होती है। अध्यादेश ऑर्डिनेंस यानी ऐसा कानून जब संसद नहीं चल रहा हो और आपातकालीन कानून की जरूरत हो। तो ये उन्नीस सौ पैंतीस के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पर आधारित है। उसके बाद देखिए इस बुक में बहुत अच्छा यहाँ पर बॉक्स बनाकर दिया गया है, आप लोग बुक को सामने रखें और देखें तभी समझ में आएगा। बॉक्स बनाकर दिया गया है सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच जो अलग अलग कानून आए ब्रिटिश काल में, ये कानून किस तरह से विभाजित थे। सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ अंठावन तक जो एक्ट या चार्टर एक्ट आया ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन आया, जबकि अठारह सौ अंठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया ये ब्रिटिश क्राउन के अधीन आया। चूंकि अठारह सौ अंठावन की क्रांति के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी से सारी शक्तियां छीन ली गई और ब्रिटिश क्राउन अब भारतीय शासन का सर्वे सर्वा था। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किसके अंतर्गत किया गया, यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो संविधान का निर्माण करने वाली संस्था थी संविधान सभा, उसका गठन किसके अंतर्गत किया गया? तो इसका आंसर होगा कैबिनेट मिशन प्लान। इसके डिफरेंसेस को आप समझें। कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत संविधान सभा का गठन हुआ, लेकिन क्रिप्स मिशन ने सबसे पहले यह प्रस्ताव दिया था कि निर्वाचित प्रतिनिधियों के द्वारा संविधान सभा का गठन किया जाएगा। और इससे भी पहले सबसे पहले किसी भारतीय ने संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव दिया था वो एम एन राय थे। उन्नीस सौ चौंतीस में कम्युनिस्ट नेता मानवेंद्र नाथ राय ने उन्नीस सौ चौंतीस में सबसे पहले यह कंसेप्ट दिया था कि एक संविधान सभा का गठन किया जाना चाहिए संविधान के निर्माण के लिए। उसका नेक्स्ट पॉइंट है कि कैबिनेट मिशन द्वारा प्रस्तुत योजना के अनुसार संविधान सभा में प्रांतों से प्रतिनिधियों का निर्वाचन किस अनुपात में किया गया। संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन किस अनुपात में किया गया? तो दस लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य निर्वाचित होने थे। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया गया? ये जो संविधान सभा बनी इसके सदस्यों का चुनाव तो दस लाख पे होना था एक सदस्य का, ये किसके द्वारा चुने गए? तो ये राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा। उसको नीचे में, सबसे नीचे में बॉक्स बनाकर एक पॉइंट बड़ा अच्छा दिया हुआ है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में साइमन कमीशन जब गठित हुआ, साइमन गो बैक, तो ये किस लिए गठित हुआ था? तो ये उन्नीस सौ उन्नीस का जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था उसकी समीक्षा के लिए साइमन कमीशन का गठन हुआ था, जिसे व्हाइट कमीशन भी कहते हैं। और फिर इसमें एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया हुआ है, वो है बॉक्स बनाकर अंतरिम सरकार का जो गठन हुआ उसके डिटेल्स।
आप जानते हैं कि भारत की स्वतंत्रता सुनिश्चित हो गई थी कैबिनेट मिशन के प्लान के बाद, मंथन के बाद कि भारत का विभाजन होगा। ऐसे में पूरी व्यवस्था को चलाने के लिए एक अंतरिम टेम्पररी सरकार का गठन प्रस्तावित हुआ और इसके लिए दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को एक अंतरिम सरकार गठित हुई, जिसके हेड थे जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल उसमें गृह मंत्री थे, खाद्य और कृषि मंत्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। पूरी मंत्रिमंडल गठित हुई, लेकिन अंतरिम रूप से, इंतरिम रूप से स्वतंत्रता से पहले दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को। तो ये एक पूरा पेज है, इसे इस तरह से आपको पढ़ना है। इसी तरह से दूसरे पेजेस हैं, समझ समझ कर पढ़ें, केवल एक लाइन पढ़कर आगे नहीं बढ़ जाना है। हमें जैसे जैसे समय मिलेगा हम पेज वाइज आपको इसे डील भी करते हुए चलेंगे। डिपेंड करेगा कि हमें कितना टाइम अवेलेबल होता है, हम आपको इसे एक्सप्लेन कर देंगे जब भी समय मिलेगा। Take care.